प्यारे बच्चों पिछली वीडियो में हमने कौस ग्यों तक वेंजनु के तेन तीन सब्दों के बारे में पढ़ा और उस सीरीज को हमने कंप्लीट किया और उसका अभ्यास कारी भी किया तो आज की इस वीडियो में हम दो अक्षरूं वाले सब्द यानिकी बिना मात्रा से बनने वाले सब्दू के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे इस दिते हैं सबसे पहले जैसे आफ में दिखाए दा कता आपको दिखाए दे रहा है को धन बल इसको मिला के बन जाता है कब साऊबं यहां पे कप काच दिखाये रहा है कब बन गया यानकी जो चाय फीने के काम आता है दूत्विने के काम आता है अगला है खो धन तौ इसको मिला के बन गया खत यानि कि चिठी जिसे कहते हैं खत अगला है गो धन जो बराबर गज तो गो और जो को मिला के बन गया गज गज यानि की हाती एक जानवर है दिखाए देरा आपको यहां पर हाती जानवर उसे गज भी कहते हैं अगला है घो धन रो गो और रो को मिलाके बना है घर यहां पर दिखाए देरा है घर है और सुन्दर सा घर यहां पर दिखाए देरा है जो क्या करता हमें सर्दी गर्म से बचाता है और हम लोग सभी घर में रहते हैं वो घर अगला है होः धन लोग और लोग को मिला के बना हल यहां पे दिखाय लेके लिए हमारे खेच जोतने के काम काम आता है अगला है छोद तो बराबर चुद चौ और तो को मिलाके बना चुम्ल चब घर अगला है जो धन गो बराबर जग यनकी जो और गो को मिला के बना जग जग यनकी जिसमें हम लोग क्या करते हैं पानी रखते हैं जग अगला है तो धन बो बराबर तब तो और बो को मिला के बना तब तब यनकी जो पानी रखने के काम आता है और बच्चे लोग इसमें खू है अगला है अगला है धथा फाम दन गोव बराबर थजा चोब 15 मिला करता है थगता है जो दूसरे को क्या की टार्फ ए उसे बोलते हैं थग प्यारे बच्योश artahu दन नो बराबबर तन तो और वह भूँआ था दे दे रहे हैं हैं जिशमां से दूर निकलता है अगला है धो नहीं हैं द्हू कि अगला रहे हैं गला नहीस है इचल नहीं है कि यह आफको धन और नहीं है नट यह दिखाए यहां पर रहा है रत है घोड़े उसे खीच रहे है राज्स में बैठें रत अगला है, पोग्या धन थो को मिला के बनाए पत्त था पत, धन लो फो धन लो बराबर फल फो और लो को मिला के बना है फल हाँ पेर बहुत सारे फल दिखाए देरें चित्र में आम हैं और केले हैं अंगूर हैं हनानास हैं तरबूज हैं पहुत सारे फल हैं अगला है बहुत धन सो बराबर बस बहुत और सो को मिला के बना हैं बस जो क्य जाती है यातायात का साधन भी इसे कहते हैं बस प्यारे बच्चों आज की इस वीडियो में हमने दो अक्षरों वाले सब्द यानि की बिना मात्रा वाले सब्दू के बारे में पड़ा तो आप लोग इसे खूब ध्यान से और मन लगा कर पढ़ेंगे तो आप लोग के समझ मा आएगा और इसे बड़ी मेहनत से आप लोग पढ़ेंगे घर में भी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ सचा है